हे गाइस, देखो लगभग मैं आपको बता दूँ कि अभी थोड़ा बहुत बाजार गिर रहा है, बहुत सारे लोग डरे हुए हैं, ये भी जानना चाहते हैं कि बाजार क्यों गिर रहा है। देखो सबसे चीज़, सबसे पहले तो मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूँ यहाँ पर कि स्टॉक Market क्यों गिर रहा है और क्यों भाग रहा है, इसके पीछे मत पड़ो, फंस जाओगे आप, जीवन भर के लिए फंस जाओगे। आप क्या, आपकी आने वाली पीढ़ी भी यहाँ पर फंस जाएगी, लेकिन फिर भी पता नहीं लगा पाएगी। अच्छा एक बात बताओ, मान लेते हैं कि 2019 में फिफ्थ मार्च को क्यों Market गिरा था, या फिर टेंथ मार्च को क्यों Market गिरा था, या 2018 में क्यों गिरा था बाजार। मान लेते हैं किसी अपडेट भी बता देता हूं मैं आपको, आ, मान लेते हैं किसी तरीके से फरवरी या जनवरी ले लो, फाइव जनवरी या सिक्स जनवरी क्यों गिरा था Market. अब बोलोगे भाई उतना कौन याद रखेगा, याद तो हमें एट्थ क्लास के मार्क्स भी नहीं है। एट्थ क्लास में जब आप पढ़ाई कर रहे थे तो एट्थ का या टेंथ का आपका कितना परसेंटेज आया है, एक सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आए, याद है क्या? नहीं याद है। तो ये सारी चीज़ काम नहीं देगा, मैं आपको बोल रहा हूँ, समझ रहे हो ना। टेंथ में आपने कितना मार्क्स लाया, हर एक सब्जेक्ट में आपने कितना लाया, तो ज़रूरी वो नहीं है, आपने क्या सीखा वो ज़रूरी है। उसी तरीके से अगर आप ये लफड़े में पड़ जाओगे, ये बहुत बड़ा झमेला है। आपने पॉलिटिक्स के बारे में सुना होगा, है कि नहीं? मतलब मैं आपको बोलूँगा जो उसमें कुछ ही लोग होते हैं और डेली कुछ ना कुछ करते रहना, पॉलिटिक्स से भी बहुत ख़राब चीज़ है स्टॉक Market यहाँ पर। और इसमें इतनी गंदगी है ना कि आप फंस जाओगे लेकिन यहाँ से कभी निकल नहीं पाओगे। बहुत बड़ा दलदल है, रियल में दलदल है। अगर कहीं मिट्टी है वहाँ पर अगर एक पाँव चला गया, दो पाँव चला गया, बचने का चांस, यहाँ बचने का चांस नहीं है। यहाँ पर लोगों ने कुछ, कुछ लोग पूछेंगे कि भाई बाजार क्यों गिरा, आज मैं आपको बता दूंगा, कल भी तो बाजार गिर सकता है, मतलब ये जीवन भर के लिए है। तो आप ये मत सोचो कि बाजार क्यों गिर रहा है, क्यों उठ रहा है, आप केवल ये सोचो कौन सी अच्छे स्टॉक हैं जिनको हम खरीद के रख लें अपने पोर्टफोलियो में। हम सारी चीज़ों पे फोकस नहीं कर सकते, हम केवल कुछ ही चीज़ों पर फोकस कर सकते हैं, है कि नहीं है। स्टॉक Market तो पिछले महीने भी गिरा था और फिर लगभग जो दो महीने पहले भी गिरा था, तीन महीने पहले भी गिरा था, लेकिन जो दो महीने पहले गिरा उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, क्यों? कहानी खत्म हो गई उसकी। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ आज क्यों बाजार गिरा इसका वैल्यू केवल आज तक ही होता है, कल क्यों बाजार गिरा उसका वैल्यू केवल कल तक ही होता है। तो हम इस चीज़ के बीच में क्यों फंस जाएं आज और कल के बीच में? हमें लॉन्ग टर्म के लिए पैसा इन्वेस्ट करना है, तो ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करना ही नहीं है। अच्छा एक मैं बता दूं कि स्टॉक Market में जितने बुद्धिमान लोग हैं, जितने भी लोग हैं, अगर उनको मैं आपको बताऊं कि लगभग टू, आप ये पता करो कि 2008 में या 2008 में Market क्यों गिरा था, भाई इससे इसका आप क्या रिलेशन है। आप ये देखो कि अभी बाजार गिर रहा है तो हम कौन से स्टॉक को खरीद के लंबे समय के लिए रखें। बाजार हर बार गिरता है, ऐसा नहीं है। तो ये पता लगाने अगर आप बैठ जाओगे तो आज जो बाजार गिरा है जरूरी नहीं है इसी रीज़न की वजह से कल भी गिरेगा, और कल जो बाजार गिरा है जरूरी नहीं है इसी रीज़न की वजह से तीसरे दिन भी गिरेगा, और तीसरे दिन जो बाजार गिरा है जरूरी नहीं है सेम रीज़न के वजह से नेक्स्ट डे भी बाजार गिरेगा। तो मेरे, आ, तो मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ों पर फोकस नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आप कुछ नहीं कर सकते यहाँ पर, कुछ नहीं कर सकते। अगर बाजार गिर रहा है कल के डेट में अगर दस परसेंट बाजार गिर जाएगा तो आप क्या कर लोगे? ज़्यादा से ज़्यादा कुछ भी नहीं कर पाओगे, कुछ भी नहीं कर पाओगे आप। भले ही आपकी पहुंच बड़े-बड़े तक है या प्रधानमंत्री भी हो आप, लेकिन आप कुछ भी नहीं कर पाओगे यहाँ पर।
समझ रहे हो? लेकिन कुछ तो कर सकते हैं ना, आम जनता होने के कारण कुछ तो कर सकते हैं ना। हाँ, कुछ कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? अच्छे स्टॉक्स को खरीद के अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं धीरे धीरे। तो जो कर सकते हो वो करो, जो नहीं कर सकते वो मत करो। भगवान बनने की कोशिश मत करो, भक्त बनने की कोशिश करो। भरोसा करो, मैंने आज तक कभी फोकस नहीं किया बाजार क्यों गिर रहा, क्यों नहीं गिर रहा, क्या मतलब क्यों गिर रहा, क्यों क्यों नहीं गिर रहा करके। 2005 में यहाँ सॉरी 2008 में 5000 लोगों ने सुसाइड किया था क्योंकि बाजार गिर गया था। आज के डेट में देखो कहाँ पर है, आज के डेट में देखो बाजार कहाँ पर है, है कि नहीं है? तो ये सारी चीज़ों पर मत फोकस करो, आज क्या होगा, कल क्या होगा। कभी फ्यूचर के बारे में आपने सोचा? फ्यूचर के बारे में जो आज के डेट में एट्थ क्लास में पढ़ रहे हैं वो सोचेंगे आज तो मेरा एडमिशन हुआ, कल क्या होगा, परसों क्या होगा, फिर ये डिग्री लेकर मैं क्या करूँगा, फिर डिग्री लेने के बाद फिर कहाँ जॉब लेकर करूँगा। तो ऐसा मत सोचो, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ो, समझ रहे हो? लेकिन गलत स्टेप मत लीजिएगा कि आज हर एक मिनट में क्या हो रहा है, उतना ज़रूरी नहीं है। पूरे चार मिनट हो गए हैं और पूरे चार मिनट मैंने आपको समझाए। यही चीज़ समझाने के लिए अगर आप किसी कहीं पर सेमिनार में जाते हो तो हो सकता है चार घंटा भी लिया जा सकता है। तो किसी को हो सकता है ना कि मतलब किसी को कहीं झटका लिखने के बाद समझ जाता है या किसी को करोड़ों रुपया पे करने के बाद भी नहीं समझ में आता, यही होता। और देखो पहला स्टॉक इस गिरते बाजार में पहले स्टॉक को खरीदना है जिसका नाम है एम्फेसिस लिमिटेड। IT sector की कंपनी है, डिविडेंड डिविडेंड भी देती है और लगभग स्टॉक स्प्लिट भी देता है, बोनस भी देता है, लंबे समय में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी निकाल के देता है। अगर आप देखोगे तो ये ईयर टिल डेट से स्टॉक गिरा, पिछले एक साल में इसने 84% का रिटर्न दिया। कभी आपने सोचने की कोशिश की भाई पिछले एक साल में 84% का रिटर्न क्यों दिया? नहीं, केवल ये सोचते हैं हम हाँ 84% का रिटर्न दिया। अब पिछले एक साल में हर एक दिन जाकर क-, देखो कि भाई ये आज मतलब हर एक दिन जाकर देखो कि इस दिन बाजार क्यों भागा था, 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 हर एक एक दिन जाकर देखो क्यों भागा, क्यों भागा, और टोटल यहाँ पर 84% रिटर्न क्यों दिया करके। ये फालतू क्वेश्चन है, ये फालतू आंसर है। ये सब सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस मत करो, बिल्कुल बेकार है। लंबे समय में अच्छी चीज़ों को पकड़ के रखो, ज़्यादा अच्छा रहेगा। Market में डेली नई नई चीज़ें होती रहती है, आप थक जाओगे, आपकी नई पीढ़ी आ जाएगी, लेकिन नई चीज़ें आना बंद नहीं होगा यहाँ पर। तो IT sector में पहला स्टॉक बहुत अच्छा रहेगा। आप देखो पिछले पाँच सालों में भी इसने 400% का रिटर्न निकाल के दिया है और लगभग पिछले दो या तीन सालों में ही इन्होंने अपने बिजनेस को काफ़ी ज़्यादा फैलाया है, काफ़ी अच्छा पैसा खर्च भी किया है। और लगभग पिछले दो सालों में इनका बिजनेस काफ़ी लो था, जो कि लगभग इसका शेयर का प्राइस आपको मिलता था छः सौ रुपये के आसपास, और गिरावट भी था। और कितना गिरावट था, लगभग थर्टी फोर्टी परसेंट, देख सकते हो फोर्टी परसेंट के आसपास गिरावट था। और उसके बाद नीचे से देखोगे तो लगभग देख सकते हैं चार सौ पाँच सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है यहाँ पर। तो यही होता है कि ये स्टॉक्स में देखोगे तो लगभग पिछले बार ये स्टॉक 45% गिरा भी था, लेकिन आज के डेट में ये कोई जानने की कोशिश नहीं करेगा कि उस टाइम ये 45% क्यों गिरा था। आज के डेट में लोग ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि अब ये स्टॉक क्यों गिर रहा है। तो मैं आपको बोलूँगा कि ये डेली डेली का झमेला हटाओ, समझ रहे हो ना। बहुत सारे लोग यहाँ पर 400-500% का प्रॉफिट लेके बैठे हैं, उनको ये झमेले से कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पर।
दूसरा स्टॉक एल एन टी यहाँ पर देख सकते हो टेक्नोलॉजी, और आज के रेट में ये स्टॉक लगभग चार साढ़े चार परसेंट गिरा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। और लगभग लंबे समय में ये स्टॉक का रिटर्न देखोगे तो लगभग केवल यहाँ पे देखो तो पाँच साल में इसने पाँच सौ परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न दे रखा है। और गिरावट के बावजूद देख लो, और गिरावट को हटा देंगे तो छः सात सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दे रखा है। ये एक कंपनी और एक एल एन टी इन्फोटेक आपको देखने को मिल जाएगा। इसका Market कैप फिफ्टी थाउजेंड के आसपास है, उसका Market कैप वन लाख करोड़ के आसपास है। गिरावट होने, होने से लगभग थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा, मतलब वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास था। और डिविडेंड भी देती है ये सारी कंपनी, बिल्कुल नई है यहाँ पर। यहाँ पर अगर आप रेवेन्यू देखना चाहते हो कहाँ कहाँ से कितना कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर लेती है, आप खुद भी देख सकते हो। रेवेन्यू स्प्लिट कहाँ हुआ, ट्रांसपोर्टेशन में आपको देखने को मिल जाएगा, इंडस्ट्रियल में हो गया, टेलीकॉम में हो गया, मेडिकल में हो गया। तो ये हर जगह से कंपनी काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर लेती है। सबसे ज़्यादा यहाँ पर देख सकते हो ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन से कंपनी काफ़ी अच्छा बेनिफिट कर लेती है। यहाँ पर कहाँ कहाँ काम कर लेती है कंपनी, तो अगर देखना चाहते हो तो लगभग यहाँ पर देख सकते हो नॉर्थ अमेरिका में 58%, हम्म, बहुत अच्छी पकड़ है भाई। यूरोप में अगर आप देखना चाहोगे तो लगभग 17%, इंडिया में देखो तो 13%, बहुत बहुत अच्छी बात है, इंडिया में कम ही काम करना चाहिए। रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड यहाँ पर देखो 12%। तो इनका जो पकड़ है इंटरनेशनल Market में काफ़ी अच्छा पकड़ है। और आजकल के डेट में आप देख रहे हो इंटर, इंटरनेशनल Market के हाल क्या है, लगभग जो यूएस और ये क्या बोलते हैं यूक्रेन और रशिया की वजह से जो थोड़ा बहुत फाइट हुआ है, जिसके कारण सबको नुकसान देखना पड़ रहा है। और लगभग विप्रो की तो एक सब्सिडरी कंपनी खत्म हो गई, बॉम्ब ब्लास्ट समझो, सब्सिडरी कंपनी खत्म हो गई जहाँ से अच्छा खासा रेवेन्यू भी आता था। इन्फोसिस का एक लगभग उनकी भी एक सब्सिडरी कंपनी या कुछ था, उनको भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, लेकिन नुकसान पहुंचा, विप्रो की कंपनी खत्म हो गई। तो ये वार में बहुत सारे लोगों को नुकसान भी होता है जो इंटरनेशनल Market में होते हैं। ये बिजनेस को, अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए पहले 872 मिलियन पैसा खर्च कर रहे थे, लगभग अब जो है 1400 मिलियन जो है पैसा खर्च कर रहे हैं। मतलब इन्होंने अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया। मतलब बहुत सारे लोग होते हैं ना कि भाई अगले साल, पिछले साल मैंने 5 करोड़ रुपए खर्च किए थे बिजनेस को बढ़ाने के लिए, मतलब अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए, इस बार मैं 10 करोड़ करूँगा। तो सोचो कंपनी के पास काफ़ी अच्छा पैसा भी है। दूसरा स्टॉक ये है छः हज़ार रुपये वाला, इसी को मैंने आपको बताया था कि इसका Market कैप एक लाख बीस हज़ार के आसपास है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। बैंकिंग अगर देखना चाहो तो बैंकिंग वगैरह हो गया, या किसी तरीके से सर्विस देने के लिए, इंश्योरेंस के लिए, या फिर ट्रांसपोर्ट, ये भी कंपनी लगभग अगर आप देखो हेल्थ, है, मतलब हेल्थ सेक्टर में चारों तरफ से ये मजबूत है, चारों तरफ से ये सेक्टर में सारे सेक्टर को इसने कवर कर रखा है। और भारत में भी है, इंटरनेशनल Market में भी है। इनके जो कस्टमर है धीरे धीरे बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये कंपनी जो है अपने कैपेक्स पे काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है ग्रो करने में। और ये तो स्टार्टिंग है, अगर आप देखना चाहोगे बहुत सारे Market, बहुत सारे ऐसे कंपनी जिनका Market कैप 4 लाख 5 लाख करोड़ का है, इनका लगभग 1 लाख के आसपास है। तो ये कम ज़्यादा से ज़्यादा चांस है कि लगभग कम से कम आपको 5 गुना ज़्यादा रिटर्न देने की कोशिश करेगा। बाजार में गिरावट हुई है, IT index भी काफ़ी ज़्यादा गिरा है और साथ यहाँ पर देख सकते हो अभी तो ये स्टॉक छः हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिला, लेकिन फिर भी आज के डेट में लगभग 50% के आसपास डिलीवरी उठाई गई है। बहुत अच्छी बात होती है, सोच लो इतना बड़ा स्टॉक है लेकिन फिर भी लोग डिलीवरी उठाने से बाज नहीं आ रहे, क्योंकि उनको पता है कि अच्छा स्टॉक है, खरीदना चाहिए गिरावट में।
एस्ट्रल पाइप पाइप बनाने वाली नंबर वन कंपनी अगर आप देखोगे एस्ट्रल पाइप ही है। और लगभग यहाँ पर देखो बहुत कम ही गिरावट देखने को मिलता है, जो कि इतनी बड़ी गिरावट पे अभी स्टॉक देखने को मिला। पहले तो यहाँ हुआ था और अभी देख सकते हो यहाँ, लेकिन लास्ट टाइम जब गिरावट हुआ तो आप देख सकते हो उसके बाद स्टॉक किस कदर भागा था, ये भी देखना जरूरी है आपको। तो कभी कभी ना गिरावट हमें मौका देता है और चालीस हज़ार परसेंट का रिटर्न दे रखा है स्टॉक, देखोगे लगभग फोर्टी फोर थाउजेंड परसेंट का रिटर्न टू थाउजेंड सेवन से टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक, बहुत कम समय में कंपनी ने काफ़ी बड़ा रिटर्न निकाल के दिया है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा। और आने वाले पाँच सालों में केवल देखो ये कंपनी का कंपाउंडिंग इतना बढ़ जाएगा जो कि लगभग लाख डेढ़ लाख परसेंट का यहाँ पर रिटर्न आपको देखने को मिल जाएगा। तो पाइप बनाने वाले नंबर वन कंपनी, इसके ब्रांड एम्बेसडर आपको सलमान खान देखने को मिल जाएंगे। और आजकल के डेट में देखोगे कहीं ना कहीं लगभग जो है पाइप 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 का जो इंपॉर्टेंस है वो बढ़ता जा रहा है, और वो भी अच्छे वाले पाइप का इंपॉर्टेंस तो बढ़ता जा रहा। आप वायरिंग के लिए, वाटर के लिए, या फिर कहीं अगर आप बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहे हो, ऑफिस हो गया, बिल्डिंग हो गया, अगर आप शहर में जाओगे, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर किसी तरीके से आप बड़े अर्बन एरिया में चले जा रहे हो, रूरल एरिया के बारे में बात नहीं करते, अर्बन एरिया में, तो भाई पाइप बनाने वाली कंपनी को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है। बिल्डिंग अगर आप देखोगे ना, बहुत ऊँची ऊँची बिल्डिंग, और वहाँ पर ना हर एक चीज़ में पाइपिंग सिस्टम अच्छा होना चाहिए, यही चीज़ होती है। और इसी वजह से पाइपिंग पाइप बनाने वाली कंपनी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट दे रही है, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट दे रही है। अगर आप देखोगे एफएमसीजी, वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है, लोग डेली खाते हैं, है कि नहीं, खाना खाते हैं या कुछ भी कुछ, लेकिन फिर भी उससे ज़्यादा पाइप बनाने वाली कंपनी क्यों बेनिफिट दे रही है, क्योंकि यहाँ पर अभी तो अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रहा है हमें। और एक स्टॉक रहेगा डॉक्टर रेड्डी। डॉक्टर रेड्डी भी बहुत सालों बाद गिरा है और ये शेयर आ चुका है three thousand eight hundred ninety nine के आसपास। इसका टारगेट देखो लगभग five thousand four hundred, five thousand three hundred eighty five. तो ऐसे स्टॉक्स में और ख़रीदना चाहिए, ना कि बेचना चाहिए। तो और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो एंजल में अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री है, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।